और असे वीच नेपाल से एक बड़ी खबर नेपाल की राजधाने काटमांडू में प्लैन क्रेश हुआ है विमान में सवार 19 आत्री थे तो प्लेन क्रेश में 19 आत्री हादसे के शिकार हुआłem प्लेन में लगी आग उड़ान भरते समय हादसे का शिकार हुआ ये प्लेन सूरिया एरलाइन्स का विमान दुरगटना ग्रस्त हुआ है बड़ी ख़बर इस वक्की आपके सामने नेपाल की राजधानी काटमांडू में प्लेन क्रेश हुआ है और इस विमान में 19 यात्री सवार थे बताया जा रहा है कि उड़ान भरते समय ही ये जो प्लेन है वो हादसे का शिकार हो गया और सूरिया एरलाइन्स का ये विमान है जो की दुरगटना ग्रस्त हुआ है अब टेक्निकल इशू था या फिर क्या यहाँ पर कारण रहा इसको लेकर फिलाल जाज की जाएगी लेकिन सबसे बड़ा सवाल कि इस विमान में 19 यात्री सवार है तो बड़ी कबर नेपाल की राज़ानी काटमान्रू से आपको बता रही है प्लैन क्रेश हो गया है और इस विमान में 19 यात्री थे अब ऐसे में क्या कुछ यहाँ पर सिचेशन्स रही किस कंडिशन में जो प्लैन है वो क्रेश हुआ है इसको लेकर फिल्हाल राज़ की जाएगी लेकिन ये बड़ा हाथसा और उडान भरने के समय ही हाथसे का शिकार हुआ है सूर्या एर्लाइन्स का ये विमान क्या कुछ तमाम जानकारी अपडेट आती वो आपको बताएंगे लेकिन फिल्हाल ये ही जानकारी मिल रही है कि इस प्लेन में जो क्रेश हुआ है इसमें 19 यात्री थे काटमांडू में ये प्लेन क्रेश हुआ है और आपको बताएं कि जैसे इसने विमान ने उडान भरी उसके बाद उडान भरते समय ही ये बड़ी खटना घट गई और ये हादिसे का शिकार हो गया तो धुआ उड़ता हुआ आप नजर आपको आ रहा होगा इस प्लेन से पूरा प्लेन इस आग की चपेट मे आ चुका है और दूर दूर तक ही धुआ उड़ता हुआ दिख रहा है बिल्कुल तो किस तरीके से इस प्लेन के पर खच्चे उड़ गए हैं आप साफ तोर पर देख पा रही है बड़ी संख्या में जो ऐसे ही सूचना मिली है रेस्क्यू टीम यहाँ पर पहुंची हुई है आसपास स्थानिय लूग जो है वो बड़ी संख्या में मौके पर पहुंच रहे हैं लेकिन सबसे बड़ा सवाल कि जो 19 याद्री इस प्लेन में सवार थे उनका क्या यहाँ पर हच्र हुआ होगा वो उनके जीवन पर इस वक्त संकट है अब कितनी जार्मान की हानी हुई है इसको लेकर फिलहाल जो अनकारिस पस्टन नहीं है यह अपडेट हम आपको लगातार देते रहेंगे लेकिन फिलहाल यह तस्वीरे जरूर देकर अंदाजा लगाया जा सकता है कि यह जो दुरगटना हुई है वो कितनी बड़ी दुरगटना है